जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, Maa Laxmi Jyotish Adhyatmiksansthan की तरफ से द सीक्रेट ऑफ शिव शक्ति तंत्र मंत्र और संध्या सक्सेना एस्ट्रो की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आप सबका दिन शुभ हो, पवित्र हो। अब हम आज की राशिफल बताते हैं। उससे पहले भगवान श्री गणपति महाराज से प्रार्थना करती हूँ कि सभी बड़ों को, सभी छोटों को और जो मेरे हम उम्र हैं उन सबको बहुत बहुत प्यार और आशीर्वाद दें और आप सभी का ध्यान रखें। स्टार्ट करते हैं मेष राशि से। तो मेष राशि वालों, आपका परिवार, आपका प्यार, आपका पैसा, सभी के बारे में आपको बताऊंगी। तो आपकी सेहत अच्छी रह सकती है और आपका जो प्यार है, आपका जो परिवार है, आपका वैवाहिक जीवन समतल बना रहेगा, यानी कि बहुत अच्छा भी नहीं, बहुत बुरा भी नहीं, बैलेंस के साथ लाइफ रहेगी। पैसे कहीं भी इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा सोचिएगा, नेगेटिव विचारों से बचने की कोशिश कीजिएगा, मानसिक दबाव में बचने से भी कोशिश कीजिएगा। कुल मिला के आपका टाइम अच्छा है, बहुत खराब भी नहीं है, बहुत अच्छा भी नहीं है, बैलेंस लाइफ है। मेष राशि वालों, आपको चंद्रमा के उपाय करने हैं। भगवान चंद्रदेव का ध्यान कीजिए, उनको थोड़ा जल चढ़ाइए। सफेद रंग आपके लिए शुभ रहेगा या क्रीम कलर। और नेक्स्ट नंबर पे वृषभ राशि, आपके जो है Love लाइफ आपकी अच्छी रहने वाली है, शादीशुदा जिंदगी, आपका व्यवसाय सब अच्छा रहने वाला है और किसी पुराने काम में आपको सफलता मिलेगी। हो सकता है कोई बहुत समय से रुका हुआ काम आपका बन जाए। स्वास्थ्य में हल्का फुल्का थकावट आ सकती है। वृश्चिक राशि वालों, चंद्रमा के उपाय के साथ साथ आपको भगवान शिव की उपासना करना चाहिए और भगवान शिव की उपासना कीजिए। दो नंबर आपके लिए अच्छा रहेगा, क्रीम कलर आपको पहनना अच्छा रहेगा। और भगवान शिव को यदि आप जल चढ़ाते हैं दूध में, कच्चे दूध में मिला के, तो निश्चित रूप से आपके लिए फायदा होगा। अब आते हैं, हम बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। तो मिथुन राशि वालों, आपके लिए सुखद माहौल बना हुआ है, आपका टाइम अच्छा रहेगा, आप जो चीज करना चाहते हैं आप करेंगे। भगवान गणेश की आप पे कृपा बनी रहे। आपकी Love लाइफ और आपका वैवाहिक जीवन दोनों ही अच्छा है, मीठा है, बना हुआ है। परिवार के साथ भी आपका अच्छा रहेगा, सेहत के लिए भी आप ठीक ठाक ही रहेंगे। कुल मिला के मिथुन राशि वालों, आपका दिन अच्छा है, बढ़िया है। चार नंबर आपके लिए शुभ रहेगा, आपको हरा या फिरोजी रंग धारण करना चाहिए। भगवान श्री गणपति महाराज की सेवा, पूजा पाठ अनुष्ठान करेंगे तो आपको लाभ होगा। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट राशि जो कि है कर्क। तो कर्क राशि वालों, आपका दिन अच्छा है और परिवार के सहयोग से आप कोई खास काम पूरा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, क्योंकि कर्क राशि वालों को सबसे ज्यादा मानसिक तनाव रहता है, क्योंकि चंद्रमा की राशि है ना, जैसे जैसे चंद्रमा अप एंड डाउन करता है वैसे वैसे आपको तनाव होता है। तो कर्क राशि वालों, समय आपका अच्छा है, ठीक ठाक है। आपको भी भगवान शिव की उपासना करना चाहिए। हमेशा याद रखिए, कर्क राशि वाले जितने भी हैं, जितनी शिव की उपासना करेंगे उतना ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। स्क्रीन सफेद रंग आपके लिए हमेशा से शुभ रहा, शुभ रहा है, लेकिन यदि आप Surya की उपासना करते हैं, लाल रंग के कपड़े पहनेंगे तो आपको और भी अच्छा लाभ मिलेगा। ये आपके मनोबल को बढ़ाने का काम करता है। सिंह राशि के बाद सॉरी, अब सिंह राशि की बात करेंगे तो सिंह राशि वालों, आपके नकारात्मक व्यक्ति थोड़ा विचार आ सकते हैं, उसको शांत कीजिएगा। थोड़ा सा आपको डाउन फील हो सकता है, लेकिन कार्य क्षेत्र आपका अच्छा रहेगा। आपके कामों में आपको अच्छी रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको अपने फेवर में चीज़ों करने के लिए थोड़ा सा भगवान श्री गणपति महाराज का ध्यान करना चाहिए और हरे रंग का प्रयोग कीजिए या फिरोजी कलर का प्रयोग कीजिए। चार नंबर आपके लिए शुभ रहेगा और साथ में गणपति का ध्यान कीजिएगा तो आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशि वालों की। तो कन्या राशि वालों, अगर आपके बारे में बात करूं, कन्या राशि वालों, आप कलात्मकता जीवन बढ़ेगी, रिश्तों में नए संचार होगा, सुधार होगा, कुछ नया करने की आपकी इच्छा होगी और आपकी जिंदगी में सब कुछ अच्छा होगा, बेहतर होगा, सुंदर होगा। कन्या राशि वालों, आपके जीवन में आगे बढ़ने के लिए आपको जो जो चीजें चाहिए उन सब का आप कोशिश कर रहे हैं। थोड़ी सी बदकिस्मती आपके साथ है तो आपको क्या करना चाहिए, शनिदेव के उपाय करने चाहिए। भगवान शनिदेव से अपने पापों के लिए क्षमा मांगिए, शनिदेव के दर्शन कीजिए, उनको सरसों का तेल चढ़ाइए तो इससे आपको लाभ मिलेगा। आठ नंबर आपके लिए लकी रह सकता है, स्लेटी रंग का धारण कीजिए और जितना ज़्यादा कोयला, काला कपड़ा वगैरह का दान करेंगे आपको निश्चित रूप से फायदा होगा। नेक्स्ट राशि आती है तुला राशि। तुला राशि वालों, आप घूमने फिरने जा सकते हैं, थोड़े शौक पूरे कर सकते हैं, किसी धार्मिक स्थान की यात्रा कर सकते हैं, ऊर्जावान बने रहेंगे और परिवार के साथ हल्का फुल्का तनाव हो सकता है, लेकिन प्यार मोहब्बत आपकी ठीक ठाक रहेगी। प्रेमी और जीवन साथी के साथ आपके रिलेशनशिप बहुत अच्छे बनने वाले हैं। देवी को गुड़हल के फूल की माला पहनाना आपके लिए अच्छा रहेगा या फिर देवी को एक नारियल या चुन्नी लपेट के चढ़ा दीजिए, इससे आपको बेहतर फील होगा। लाल रंग आपके लिए शुभ रहेगा, एक नंबर आपके लिए लकी रहेगा, इससे आप ऊर्जावान बने रहेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट राशि हमारी आती है, अब हम बात करेंगे वृश्चिक राशि वालों पर। वृश्चिक राशि वालों, आपका दिन सब सफलता और प्रसन्नता के साथ बीतेगा। कुछ बदलाव आप अपने जीवन में कर सकते हैं। पारिवारिक जीवन भी मधुर रहेगा, प्यार भी मधुर रहेगा, दोस्ती यार मोहब्बत सब अच्छा रहेगा। हो सकता है कहीं घूमने फिरने चले जाएं, अपनी लाइफ को एंजॉय करें। अपने जीवन में शुभता अगर आप और भी ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो देवी की उपासना कीजिए, माता दुर्गा के मंदिर में माथा टेकेंगे तो इससे आपको लाभ होगा। आपके लिए एक नंबर अच्छा रहेगा, आपके लिए चार नंबर भी अच्छा रहेगा। हरा फिरोजी रंग या लाल रंग के कपड़े पहनेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों की। तो धनु राशि वालों, कैरियर में नई दिशा मिल सकती है, प्यार संबंध मजबूत हो सकते हैं। आपके पति से या पत्नी से थोड़ा बहुत किसी बात पे मनमुटाव हो सकता है, थोड़ी सी मानसिक रूप से आपको संतुष्टि तो है इस बार। आपके रिलेशनशिप अच्छे रहेंगे, कार्यस्थल में आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। पर अगर आप अपने जीवन में और अच्छा चाहते हैं तो भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम का जाप कीजिए या कम से कम एक सौ आठ नामों का जाप कर लीजिए और साथ में भगवान विष्णु को केले का या किसी भी पीली वस्तु का, लड्डू वगैरह का भोग लगाएंगे, इससे आपके लिए फायदेमंद होगा। पांच नंबर आपके लिए शुभ रहेगा और पीले वस्त्र आपके लिए अच्छे रहेंगे। अब हम आते हैं मकर। मकर राशि वालों, आत्मविश्वास आपका बना हुआ रहेगा।
और आपका अच्छा दिन बना हुआ है। शाम को आपको अच्छी खबर मिल सकती है। आपका दिन मधुर रहे। प्यार, वैवाहिक जीवन, व्यवसाय और Business सभी के लिए आपका जीवन बहुत अच्छा रहेगा। मकर राशि वालों, कोई पुरानी डील आपकी पूरी हो सकती है, खुशहाल रह सकते हैं। अपने जीवन को और भी अच्छा करना चाहते हैं तो भगवान शिव की उपासना कीजिए, उनको जल चढ़ाएंगे तो इससे आपको लाभ मिलेगा और भगवान शिव आपकी कृपा कृपा बनाए रखेंगे। सफेद रंग आपके लिए शुभ रहेंगे। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि वालों की। तो कुंभ राशि वालों पर तनाव कम होगा, चेहरे पे मुस्कान बनी रहेगी, सफलता आपको मिल सकती है और आपके संबंध भी बेहतर हो सकते हैं। कुल मिला के कुंभ राशि वालों, आपका टाइम, आपका समय, आपका जो भी काल चल रहा है वो अच्छा चलता दिखाई दे रहा है। किसी बात की कोई दिक्कत या समस्या दिखाई नहीं देती है। और अपने जीवन को बेहतर बनाना चाहते हैं तो हनुमान जी की उपासना कीजिए, हनुमान जी को बूंदी के लड्डू चढ़ाइए और अपने सर से एक सिक्का उतार कर किसी गरीब को दान कर दीजिए, इससे आपको निश्चित रूप से फायदा होगा। लाल कपड़े पहनने से भी आपको फायदा होगा। अंत की जो राशि आती है वो आती है मीन। मीन राशि वालों, आपके कारों को बढ़ावा मिलेगा और आपका जो काम रुके हुए थे वो भी बन जाएंगे, आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। आपके साथ ही आपको मदद करने वाले हैं। कुल मिला के आपका टाइम अच्छा है, बेहतर है और आत्मविश्वास आपका अच्छा बना रहेगा। यदि आप चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में और भी अच्छा हो, चंद्रमा को थोड़ा मजबूत कीजिए। चंद्रमा को जल चढ़ाना आपके लिए अच्छा रहेगा। सफ़ेद कपड़े पहनने आपके लिए अच्छे रहेंगे, क्रीम कपड़े पहनने भी अच्छे रहेंगे। भगवान शिव की उपासना अच्छी रहेगी। नमः शिवाय का जाप कीजिए, हमेशा प्रसन्न रहिए और गणपति से प्रार्थना कीजिए कि आपके दिन को और भी शुभ बनाए, सुंदर बनाए। तो ये था बारह राशियों का राशिफल। आप अधिक जानकारी के लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस पे। मेरा दूसरा नंबर है eight one two six four seven six three double nine. मेरे दोनों ही नंबरों पे आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं, हाथ दिखाने के लिए, कुंडली दिखाने के लिए। किसी भी तरह की समस्या पे आप मुझसे समाधान ले सकते हैं। वास्तु रीडिंग कराना हो या क्लिनिकल हिप्नोथेरेपी के लिए और साइकिक रीडिंग के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं, गाइडेड Meditation के लिए। और अगर आप हरिद्वार आके मिलना चाहें तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। तो आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो, Mangal हो और हमेशा खुश रहिए। धन्यवाद।